दोस्तों, आप लोग गलती क्या करते हो कि आप लोग YouTube पर अपने वीडियो अपलोड करते हो और उस वीडियो को एक दिन, दो दिन, तीन दिन तक चेक करते हो अपने वाईटी स्टूडियो ऐप में कि मेरे वीडियोस पर व्यूज आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है, मेरा वीडियो viral हो रहा है या नहीं हो रहा है। बस इतना काम करते हो और उस चीज को आप दो दिन, तीन दिन तक चेक करते हो और उसके बाद जब आपका वो वीडियोस पर व्यूज नहीं आता है, viral नहीं होता है, तो उस वीडियो से अपना माइंडसेट हटा देते हो और फिर से दोबारा वीडियो क्रिएट करते हो, फिर से अपलोड करते हो, फिर से वही प्रोसेस दो दिन तीन दिन चेक करते हो, फिर से उससे माइंडसेट हटा देते हो। लेकिन दोस्तों यहां पर आप लोग अपने वीडियोस को कभी boost नहीं करते हो। दोस्तों जो वीडियो आप कल परसों अपलोड कर चुके हो उस वीडियो पर आपका व्यूज डाउन जा चुका है, अगर 50, 30, 2, 5 इस प्रकार से भी व्यूज आ रहा है तो उस वीडियो को boost करके दोबारा फिर से viral कर सकते हो, फिर से आपका वीडियो पर व्यूज आएगा। दोस्तों मैं पर्सनली अपने वीडियोस को जब वीडियो अपलोड करता हूं, पब्लिक करता हूं, उसके बाद दो दिन तीन दिन मैं भी चेक करता हूं कि मेरा वीडियो viral हो रहा है फिर नहीं हो रहा है। लेकिन देखता हूं कि दो दिन तक अगर मेरा वीडियो viral नहीं होता है, व्यूज नहीं आता है, तो उस वीडियोस को मैं दोबारा boost करता हूं। और boost करने का रिजल्ट क्या मिला मुझे आप यहां पर देख सकते हो और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा जो कि आपको कैसे अपने वीडियोस को boost करना है जब आपका वीडियो व्यूज नहीं आए तो, रिजल्ट अच्छा ना मिले तो आपको कैसे boost करना है और मैं कैसे boost किया अपने वीडियोस को। पहले रिजल्ट देखो, मैं अपने वीडियो को boost करने के बाद क्या रिजल्ट मिलता है। यहां पर देखो मैं एक वीडियो ओपन करके रखा हूं जिसमें देखते हैं अड़तालीस घंटे का व्यूज आ रहा है पच्चीस हजार, ठीक है। अब यहां पर देखिए, यहां पर बैक करके दिखाता हूं वीडियो कौन सा है। यहां पर देख सकते हैं इस वीडियो को मैंने अपलोड किया था आज से दो महीना पहले, बासठ दिन हुआ है वीडियो अपलोड किया हुए, ठीक है। अब यहां पर देखिए इस वीडियो का मैं क्लिक करता हूं एनालिटिक पर, चलिए मैं एनालिटिक पर कर लेता हूं क्लिक। अब इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको दिखाया व्यूज जो कि 48 घंटे में पच्चीस हजार व्यूज आ रहा है, ठीक है। अब यहां पर देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि यहां पर 3.7 लाख यानी कि तीन लाख सत्तर हजार लोगों ने देख लिया इस वीडियो को। लेकिन यहां पर अगर मैं व्यूज पर क्लिक करता हूं तो यहां पर देखो भाई, यहां पर मैं करता हूं क्लिक, चलिए क्या करता हूं लाइफ टाइम पर, यहां पर देखो, यहां पर देखो जब मैंने वीडियोस को अपलोड किया था तो दोस्तों जब मैंने वीडियो को अपलोड किया था तो मेरे वीडियोस पर अच्छा व्यूज आया था एक दिन दो दिन, जो मेरे सब्सक्राइबर बेस थे वो लोग देख रहे थे। लेकिन उसके बाद मेरा वीडियोस का व्यूज चल गया डाउन। यहां पर देखो अगर मैं यहां पर दिसंबर सेलेक्ट करता हूं तो देखो मेरा वीडियोस का व्यूज यहां पर चल गया था इस जगह पर डाउन, और धीरे धीरे और डाउन ही जा रहा था। यहां पर देखते ग्राफ यहां पर लाइव देखो, ये ग्राफ मेरा धीरे धीरे डाउन की तरफ ही जा रहा था। तो मैंने सोचा कि मेरा इस वीडियोस पर आखिर क्या ऐसा बात हुआ जो कि वीडियो मेरा viral नहीं हुआ। तो मैंने दोबारा वहां पर अपने इस वीडियोस को boost किया, दोबारा फिर से boost किया और जिसका रिजल्ट यहां पर देख सकते हो। मैं अभी लाइफ टाइम सेलेक्ट कर देता हूं इस वीडियोस का, तो यहां पर देखो मेरा वीडियो धीरे धीरे फिर से यहां पर ग्राफ ऊपर की तरफ चल गया, मेरा वीडियो दोबारा फिर से viral हो गया। और एक दिन में कितना व्यूज आ रहा था यहां पर देख सकते हो चौबीस हजार, अड़तालीस घंटे का व्यूज कितना अड़तालीस हजार। यहां पर देखो मेरा वीडियो दोबारा फिर से viral हो गया, इस प्रकार से देखते हैं। और अभी बीच में फिर से डाउन हुआ था तो मैंने फिर से दोबारा boost किया और यहां पर देखो फिर से जो ग्राफ धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रहा है। यहाँ पर लाइव देखो रिजल्ट आपके सामने है, ठीक है। यहाँ पर लाइव आपके सामने रिजल्ट है, देख सकते हो मेरा वीडियो फिर से दोबारा रैंक करना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर फिर से ग्राफ ऊपर की तरफ यहाँ पर जाना स्टार्ट हो चुका है। तो आखिर मैं अपने वीडियोस को लगभग दो बार boost किया, लेकिन आप लोग क्या करते हो, बस यूट्यूब पर अपलोड करते हो, एक दिन दो दिन वेट करते हो कि व्यूज नहीं आया, चलिए वीडियो को हटाते हैं। लेकिन आपको अपने वीडियोस को boost करना जरूरी है, क्या पता boost करने के बाद आपका वीडियो फिर से viral हो जाए, फिर से व्यूज आना स्टार्ट हो जाए।
तो आज की इस व्हिडिओ में आपको बताऊंगा जो कि आप अपने वीडियोस को अपलोडिंग के बाद उसको कैसे दोबारा बूस्ट कर सकते हैं और कैसे दोबारा व्हिडिओ viral होता है, आपको लाइव दिखाता हूं। यहां पर देखिए, आपको बूस्ट अगर करना है अपने वीडियोस को कैसे बूस्ट करना है वो चीज देखिए। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले देखिए जो व्हिडिओ को अपलोड कर चुके हैं, पब्लिक कर चुके हैं, तो उस व्हिडिओ को पहले एक दिन दो दिन आपको वेट करना है। दो दिन तक अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलता है, दो दिन तीन दिन भी वेट कर सकते हैं अगर रिजल्ट आपको नहीं मिल रहा है, लेकिन उस वीडियोस में आपका कुछ भी व्यूज आना चाहिए, दस पांच एक दो तीन चार व्यूज आना चाहिए, तो वो व्हिडिओ आपका बूस्ट करने का लायक है। अब मान लीजिए कोई व्हिडिओ को आप अपलोड किए, व्हिडिओ पब्लिक कर दिए और दो दिन बाद उसका व्यूज एकदम बिल्कुल बंद हो गया, एक दो भी व्यूज नहीं आ रहा है उसमें, एक दो तीन व्यूज भी नहीं आ रहा है, तो उस व्हिडिओ को बूस्ट करने का कोई बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि उस वीडियो पर क्या होगा कि आपका व्यूज बिल्कुल डाउन चल गया, वो व्हिडिओ आपका मतलब कोई देखने वाला नहीं है। लेकिन जिस वीडियोस पर आपने अपलोड किया, पब्लिक किया, उस वीडियोस पर पहले व्यूज आया अच्छा दस हजार बीस हजार आ गया, या फिर दो सौ तीन सौ आ गया, पचास सौ आ गया, और धीरे धीरे क्या हुआ कि उसका व्हिडिओ व्यूज मतलब बिल्कुल डाउन चल गया। उस आपको लग रहा है कि उस वीडियो पर मेरा व्यूज और आता, लेकिन व्यूज बिल्कुल डाउन चल गया, एक दो व्यूज आने लगा, तीन चार व्यूज आने लगा, या फिर पचास सौ एक हजार दो हजार आने लगा। तो आपको देखिए, तो वहां पर आपको अपने वीडियोस को करना है बूस्ट, दोबारा फिर से व्यूज बढ़ेगा। तो यहां पर देखिए दोस्तों आपको कैसे अपने वीडियोस को बूस्ट करना है। तो बूस्ट करने के लिए क्या करना है, जैसे कि दोस्तों यहां पर देखो मैं करता हूं, यहां पर, अ, कंटेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूं और यहां पर देखो मैं जैसे कि इस व्हिडिओ को ओपन जो कि कल अपलोड किया हूं, यहां पर देखो मैं इस व्हिडिओ को कल अपलोड किया हूं, एक दिन पहले अपलोड किया हूं और इस पर व्यूज मेरा डाउन जा चुका है। देखते हैं यहां पर इस व्हिडिओ को मैं ओपन करके भी दिखाता हूं। यहां पर मैं ओपन कर लेता हूं तो यहां पर देखो इसका एनालिटिक आपको दिखाता हूं। देखते हैं व्यूज बिल्कुल भी नहीं आया इस वीडियो पर और मेरा व्यूज नहीं आया। यहां पर देखते हैं व्यूज बिल्कुल नहीं आया है। अब इस व्हिडिओ को मैं करने वाला हूं दोबारा बूस्ट, ठीक है। लेकिन यहां पर देखो मेरे इस वीडियो पर कुछ व्यूज आ रहा है। यहां पर देखिए मैं साठ मिनट पर क्लिक करता हूं तो एक सेट वगैरह कुछ व्यूज आ रहा है। अब इस व्हिडिओ को मैं बूस्ट करूंगा, मेरा व्हिडिओ ज्यादा व्यूज आएगा, viral होगा। और नहीं भी होगा तो क्या दिक्कत है मुझे बूस्ट करने में, अगर दस व्हिडिओ को बूस्ट करूंगा तो एक व्हिडिओ viral होगा, क्या दिक्कत है। यहां पर देखिए आपको कैसे बूस्ट करना है। तो यहां पर आपको इसके लिए क्या करना होगा, पहले आपको अपने मोबाइल में ट्यूब बडी एप्लीकेशन को यूज करना होगा, जो कि मैं यूज करता हूं। और ट्यूब बडी एप्लीकेशन को आपको करना है ओपन, तो आपका चैनल का सारा यहां पर भी एनालिटिक आपको दिखेगा। अब यहां पर देखिए जिस व्हिडिओ को मैं बूस्ट करने वाला हूं, जैसे कि इस व्हिडिओ को मैं बूस्ट करने वाला हूं, तो यहां पर मैं क्या करता हूं, यहां पर इस व्हिडिओ को कर लेता हूं ओपन। अब यहां पर देखिए भाई गौर से कैसे आपको व्हिडिओ को बूस्ट करना है। यहां पर देखिए, यहां पर मैं जाता हूं, टैक्स का जो ऑप्शन मिलता है इस पर आपको करना है क्लिक। अब इस पर क्लिक करता हूं तो यहां पर देखो मेरे जितने भी यहां पर कीवर्ड है, मेरे यहां पर देखते हैं जितने भी जो मैंने टैक्स लगा करके रखा है, अभी मेरा सारा टैक्स यहां पर रैंक करना स्टार्ट हो चुका है। यहां पर देखिए सारा टैक्स रैंक कर रहा है, क्योंकि मैं इस व्हिडिओ को ऑलरेडी बूस्ट कर चुका हूं। अब आपको कैसे बूस्ट करना है वो चीज देखिए। यहां पर देखिए भाई, यहां पर देखिए आपको सारा टैक्स रैंक करता हुआ दिख रहा है, लेकिन आपके वीडियोस पर यहां पर कोई भी टैक्स रैंक करता हुआ नहीं दिखेगा। या फिर हो सकता है कि आपका टैक्स जो है एक टैग रैंक कर रहा है, यहां पर देखिए कोई टैग रैंक कर रहा है और कोई टैग रैंक नहीं कर रहा है।
अब देखिए यहाँ पर आपका जो जो टैक्स रैंक नहीं कर रहा है, जो भी टैक्स आपका रैंक नहीं कर रहा है, तो उन सारे टैक्स को आपको रिमूव कर देना अपने वीडियो से। उन सारे टैक्स को यहां से आपको हटा देना है, डिलीट कर देना है। मान लीजिए ये वीडियो देखिए यहाँ पर ये वाली टैग मेरा सात नंबर में रैंक कर रहा है, इस टैग को रहने देता हूं। अब मान लीजिए ये वाली टैग्स मेरा रैंक नहीं कर रहा, अभी तो यहाँ पर रैंक कर रहा है चौदह नंबर में, लेकिन अगर मान लीजिए रैंक नहीं कर रहा है तो इस टैग्स को आपको रिमूव कर देना है। तो आपके कंडीशन में क्या हो सकता है कि आपका एक टैग दो टैग रैंक करता हुआ होगा या फिर कोई टैग रैंक नहीं करता होगा, तो आपको जितना भी टैग्स आपका रैंक ना करे उन सारे टैग्स को आपको यहां से रिमूव कर देना है। अब आपको क्या करना है, आगे का प्रोसेस आपको दोबारा जाना, अपने उस वीडियो को निकालना अपना वाईटी स्टूडियो ऐप में, ठीक है, और यहां से आपको एनालिटिक को ओपन करना है, अपने वीडियोस का एनालिटिक ओपन करना है। उसके बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन दिखता है रीच का, जो ऑप्शन मिल रहा है यहां पर कर देना है, इस पर क्लिक। अब इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर देखिए एक ऑप्शन आपको दिखता है टॉप यूट्यूब सर्च टर्म, तो बस इस पर आपको करना है क्लिक। अब इस पर क्लिक करने के बाद भाई देखिए यहां पर आपके सामने जो भी टैक्स यहां पर दिख रहा है, जो भी कीवर्ड यहां पर दिख रहा है, तो आपने अपने वीडियोस में जो टैक्स यहां पर लगा करके रखे हैं तो ये सारा टैक्स आपका उस वीडियोस पर काम नहीं कर रहा है। आपके वीडियोस को देखे जो जा रहे हैं, जो लोग देख रहे हैं, वो कौन से टैग सर्च करके देख रहे हैं, वो देखिए यहाँ पर इन सारे टैग्स को सर्च करके देख रहे हैं। तो आपको क्या करना है, जो टैक्स आपका रैंक यहाँ पर नहीं कर रहा है उन सारे टैग्स को रिमूव कर देना है। अपने वाईटी स्टूडियो ऐप से भी कर सकते हो, यहां से भी कर सकते हो, उसको रिमूव कर देना है और उसके जगह पर, उसके जगह पर आपको इन सारे टैग्स को ऐड कर देना है। इन सारे टैग्स को आपको लगा देना है। यहां पर जितने सारे कीवर्ड आपको दिख रहा है, एक दो तीन चार इस प्रकार से दिख रहा है, इन सारे कीवर्ड को आपको अपने टैग्स में यहां पर यूज करना है अपने उसी वीडियोस में, या फिर इस टैग्स को आप वाईटी स्टूडियो ऐप से भी डायरेक्टली कर सकते हो, लेकिन आपको अपना सारा टैक्स वहां से हटा देना है जो टैक्स रैंक नहीं कर रहा है। और उसके बाद आपको जो भी यहां पर सर्च रिजल्ट में शो कर रहा है, जो भी लोग मतलब आपके इन सारे कीवर्ड को सर्च करके आपके वीडियो को देख रहे हैं, तो आपको इन सारे कीवर्ड को अपने टैग सेक्शन में ऐड कर देना है और देखना हंड्रेड परसेंट इससे आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपका वो वीडियो दोबारा फिर से रैंक करना स्टार्ट हो जाएगा और व्यूज भी आएगा, आपका वीडियो वायरल भी होगा। मैंने आपको दिखाया, मैंने करके दिखाया। तो इस प्रकार से अपने वीडियोस को दोबारा बूस्ट कर सकते हो। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।